ग्यारा दिन ये सरफ तीन चीजें खालो पूरी जिंदगी सुगरो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा, कमजोर आँखें और ये दिल से जुड़ी बीमारियं आपको कभी नहीं होगी नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको ऐसी चमतकारी तीन चीजों के बारे में बताएंगे ज़दी आप इन तीन चीजों का सेवन हमारे द्वारा बतागी इस विदी से करते हैं तो दोस्तो आपका पूरा सरीर AD से लेकर चोटी तक का पूरा सरीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा क्योंकि दोस्तो ये तीन चीजें आपके सरीर की हर त्रह की बीमारी का इलाज करेंगी चाहे आपके सरीर में पहले से कोई बीमारी है या फिर आपको अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बनाना है अपने सरीर की किसी भी बड़ी से बड़ी बीमारी से छुटकारा पाना है तो दोस्तों ये तीन चीज़ें आपके सरीर के लिए एक वर्दान की त्रह काम करेंगी और किसी भी बीमारी की दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो आप नंबर देख रहे हैं उस पर कोल करके आप अपने खर पर ही दवा मंगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं सबसे पहले कि इन तीन चीजों को खाने से आपको होगा क्या दोस्तों क्या आपको पहले से डाइबटीज की बीमारी है या फिर आप ये चाहते हैं कि आपका जो सुगर लेवल है वो हमेशा कंट्रोल में बना रहे और दोसरा या फिर आप ये भी चाहते हैं कि आपको इस diabetes की बिमारी के जो भी complication है आप उन सब से बचे रहें जा पिर आज आप बिल्कुल स्वस्थ हैं और आप चाहते हैं कि आपको पूरी जिंदगी ये सुगर की बिमारी ना हो तो दोस्तो आपको इन तीन चीजों को continue सेवन करना चाहिए लगातार आप 11 दिन तक लें 11 से 21 दिन तक आप इसको लगातार लें उसके बाद 11 दिन का गैप दें फिर 21 दिन के लिए ऐसे आप continue निकास सेवन करते रहें और दोस्तो यदि आप ऐसा करेंगे तब यदि आपको diabetes की बिमारी है तो वो बिल्कुल कंट्रोल में आ जाएगी बैड कोलोस्टोल बहुत अदिक बड़ा हुआ है और आपको heart blockage है या फिर आपको heart blockage का डर है या फिर आप इस heart attack से बचे रहना चाहते हैं तो दोस्तो आपको इन तीनों चीजों को हर रोज सेवन करना चाहिए और यदि आप 11 दिन तक इनका लगातार सेवन करेंगे तब आपको इसके चमतकारी result दिखाए देंगे दोस्तो आपके cholesterol की समस्या बिल्कुल सही हो चाहेगी आपके सरीर में bad cholesterol नहीं बनेगा और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब ना तो आपको heart blockage होगी और ना ही आपको heart attack आएगा यानि आप इन तीनों बीमारियों से बचे रहेंगे और आपने इन दिल की बीमारियों का इलाज करतेंगे दोस्तो इसके साथ ही इस नुस्खे को लेने से इन तीन चीज़ों को हर रोज खाने से आपके पूरे सरीर के खून की सफाई भी होगी और दोस्तो यदि आपके सरीर का खून सुध होगा तब आप डेल सो त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे इनमें कोलोस्टोल हार्ट ब्लोकेस अफ हार्ड टेक भी मुक्य हैं इसके अलावा भी और भी बहुत सारी बीमारिया हैं जो हमारी इस खून की गंदिगी के कान पैदा होती है क्योंकि खून में हमारे एसडिटी जब बढ़ जाती है तो वो हमारे सरीर को रोगी बना देती है दोस्तो इस एसडिटी के कान ही हमारे चहरे पर कील मुहा से आ जाते हैं हमारा चहरा खराब हो जाता है यानि इससे आपकी चहरे की सुन्दरता भी निखर जाएगी आप पचास के उमर में बीस के दिखाई देंगे दोस्तो क्या आपको पेट के रोग है या आपका पाचनतंतर कमजोड है और आप अपने सभी तरह के पेट के रोगों का इलाज करना चाहते हैं इस कबज गैस और एसडिटी के समस्या का इलाज करना चाहते हैं क्योंकि दोस्तों ये कबज, गैस, एसड़िटी ही हमारे सिरीर की 72 बीमारियों का कान बंगती है यानि आप इन 72 बीमारियों से छुटकारा पाना चाहते हैं तब भी दोस्तों आप इन तीनों चीजों का आपको लगातार सेवन करना चाहिए क्योंकि दोस्तों इन तीनों आते हैं दोस्तों तब भी ये तीन चीजे आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेंगी क्योंकि ये तीनों चीजों का सेवन करने से आपका मोटापा छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा क्योंकि इनको लेने से आपका मेटबलिजम बोश्ट होगा और जब आपका मेटबलिजम बोश्ट होगा तब आपका मोटापा यानि पेट की चर्वी कायब हो जाएगी दोश्तो क्या आपकी आँखों की रोषनी कमजोर है या आपको आँखों से जोड़ी कोई अन्य बीमारी है दोश्तो तब भी आप इन तीन चीजों का हर रोज सेवन कीजिए क्योंकि इनको सेवन करने से आपकी आँखों की रोषनी बढ़न लगेगी ग्यारवे दिन से ही आपको इसका असर दिख जाएगा जिससे कि आपकी धीरी-धीरी आँखों से चस्मा उतर जाएगा और आप बिलकुल सही हो जाएगे आपकी आँखों की रोसनी 6 by 6 हो जाएगे इसके इलावा भी आँखों के दर्द बगएरा आँखों में पानी आन इनसे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों क्या आपको एनिंद्रा की बीमारी है और आप इस एनिंद्रा की बीमारी का बिलकुल जड़ से इलाज करना चाहते हैं दोस्तो तब भी आपको इन तीनों चीजों का हर रोज सेवन करना चाहिए, क्योंकि इन तीनों चीजों का सेवन करने से आपको चमतकारी रिजल्ट मिलेगी, और दोस्तो मैं आपको बता दू कि आपने ये नहीं करना है, कि इन तीनों चीजों में से किसी एक का सेवन करना नह से हैं दोश्तो सबसे पहले तो आपने क्या करना है हर सुवे मल मुत्तर को त्याग देना है और त्याग करने के बाद आपने सैर करने है और सैर करने के बाद सुरू होता है इस नुस्खे का काम इन तीन चीजों का काम दोश्तो सुवे आपने सबसे पहले आदा छोटा चमच यानि 2 ग्राम की मातरा में डालचीनी का पाउडर गरम पानी के साथ लेना है। दोस्तों ये डालचीनी आपके सुगर लेवल को कंट्रोल करेगी, मेटबलिजम को बोश करेगी, आपके सरीर को निरोगी बनाने का काम करेगी, और भोजन करने के आदा घंटे के बाद आपने लगबग 2 ग्राम यानि की आदा छोटा चमच मेथी दाना खाना है गरम पाने के साथ उसको निंगल लेना है। और ये तो काम हो गया सुबे का, अब बात आती है रात को। रात्री में खाना खाने के एक घंटे के बाद सोने से आदा घंटा पहले आपने आदा चमच आदा छोटा चमच लगबग 2 ग्राम के मातरा में कलोंजी लेनी हैं गरम पाने के साथ यनि ये तीन चीजे हैं दोस्तों दालचिनी, मेथी दाना और कलोंजी इनको खाने की बीमारी से बचे रहेंगे, दोस्तों आपको कोई भी विमारी नहीं लगेगी, तो दोस्तों देर किसे बात किये, आप भी इस नुस्खे को अपने घर पर आज से ही प्रयोग करना सुकर दीजे, और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजे, अपने सरीर को हरत रहें क बीमारी से बचा दीजिए तो दोस्तों यह है की हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जुरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सबस्क्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबादीजे ताकि आपको हामारी सबी आने वाली वडियों की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों